सुबह सुबह नाश्ते में क्या बनाएं या बच्चों को क्या टिफ़िन में दें जो उन्हें पसंद आएगा, तो आप ये कॉम्बो ज़रूर ट्राई करें। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ गाजर मटर की बहुत ही चटपटी मसालेदार सब्जी और इसके साथ ही tikona paratha की रेसिपी, जिसे बनाना तो आसान है ही और सर्दियों में जब गाजर मटर फ्रेश मिले ना तो आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाएँ।
तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
gajar matar ki sabzi बनाने के लिए एक पैन में हम चार चम्मच तेल गरम करेंगे। तेल के गरम होते ही हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच जीरा और इसके साथ हम इसमें एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। मैंने यहाँ पे अदरक लहसुन को अच्छे से कूट लिया है, तो यहाँ पे इसे अच्छे से पका लें। जैसे ही अदरक लहसुन पक जाएगा हम इसमें डाल देंगे प्याज और इसके बाद टमाटर। तो एक मीडियम साइज़ का प्याज डाला मैंने। प्याज को हम दो मिनट के लिए भून लेंगे। जैसे ही प्याज का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे टमाटर। तो यहाँ पे प्याज जो है वो गोल्डन ब्राउन हो चुका है, ये आप देख सकते हैं। तब हम इसमें डाल देंगे ये टमाटर। टमाटर की क्वांटिटी भी प्याज के बराबर ही रखनी है, मतलब एक प्याज तो एक ही टमाटर का इस्तेमाल करें। मिला दें इसे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है और टमाटर को प्याज के साथ पका लेना है। जब टमाटर अच्छे से भुन जाएंगे तब हम इसमें डाल देंगे मसाले। तो मसालों में हम सारे मसाले ऐड करेंगे, मतलब हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, जीरा पाउडर डाल देंगे, धनिया पाउडर डाल देंगे और लास्ट में ये Garam masala पाउडर। नमक का इस्तेमाल अभी नहीं करना है, नमक हम बाद में डालेंगे। मसालों को धीमी आंच पे प्याज टमाटर के साथ भून लें। जैसे ही मसाले थोड़े से पक जाएंगे हम इसमें डाल देंगे मटर और उसके बाद गाजर, दोनों साथ में ही डाल देंगे। ये देखिए, तो यहाँ पे मैंने दो कप के करीब हरा मटर लिया है, ताज़ा मटर इस्तेमाल करें। अब हम इसमें डाल देंगे गाजर। तो यहाँ पे एक कप के करीब ऐसे छोटे टुकड़ों में कटा हुआ गाजर ले लें। स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे। मिला दें इन सबको। अब हमें इस सब्जी में और कुछ भी नहीं डालना है, मतलब प्याज टमाटर मसाले को थोड़ा सा भून लें, उसके बाद गाजर मटर डाल के और धीमी आंच पे आप इसे पकने के लिए छोड़ दें। गाजर और मटर जो है वो ज़्यादा पकने में समय नहीं लगता है। आप इस सब्जी में ना आलू नहीं ऐड करें, बस गाजर मटर आप चाहे तो बीन्स ऐड कर सकते हैं, गोभी यानी कि जो कॉलीफ्लावर होता है वो ऐड कर सकते हैं, लेकिन आलू इसमें मज़ा नहीं आता है। तो यहाँ पे पैन को कवर कर दे और कम से कम आठ से नौ मिनट या फिर दस मिनट पकने दे, जब तक कि गाजर या मटर जो है वो अच्छे से पक नहीं जाते हैं। बीच बीच में आपको ऐसे चलाते रहना इसे, ताकि सब्जी जो है वो जले नहीं। इस सब्जी के टेस्ट को और भी बढ़ाने के लिए आप इसमें आधी छोटी चम्मच आमचूर का पाउडर ऐड करें। ये इसमें ऑप्शनल है। अगर आपको थोड़ा भी खट्टापन नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं और अगर आपके पास आमचूर नहीं है ना तो थोड़ा सा नींबू का रस ऐड करें, लेकिन नींबू का रस जो है वो गैस बंद करने के बाद आप सब्जी में मिलाएं, पहले नहीं। कभी भी नींबू का रस डाल के उसे पकाएं नहीं। तब हम यहाँ पे पैन को कवर कर देंगे और दो मिनट धीमी आंच पे और पकाएंगे। दो मिनट बाद ये हमारी सब्जी जो है वो बन के तैयार है। तो इस सब्जी को ना पंद्रह मिनट से ज़्यादा नहीं लगते हैं, मतलब टोटल आप इसमें प्याज टमाटर भुनने का सारा टाइम ले लेंगे ना तो भी पंद्रह मिनट में ये सब्जी बन के तैयार हो जाएगी। तो ये हमारी सुपर टेस्टी सब्जी बन के तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म रोटी पूरी पराठे के साथ सर्व करें।
tikona paratha बनाने के लिए 2 कप हम गेहूं का आटा ले लेंगे और इसमें हम डाल देंगे आधी छोटी चम्मच नमक। आप चाहे तो आटा मैदा मिला के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नमक को अच्छे से आटे में मिला दें और इसके बाद हम इसमें पानी डाल के इसका एक डो बना लेंगे। तो जब भी आप रोटी या पराठे के लिए ऐसे डो बनाएं तो पानी जो है वो थोड़ा-थोड़ा करके डालें, ज़्यादा पानी से कभी-कभी डो जो है वो ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है। तो यहाँ पे हम इसे अच्छे से गूंद लेंगे और गूंदने के बाद क्या करेंगे ना कि थोड़ा सा लास्ट में ऐसे तेल लगा के और ऊपर की जो सतह है उसको हम स्मूथ कर लेंगे। उससे क्या होता है पराठे जो है वो सॉफ्ट बनते हैं। तो यहाँ पे लास्ट में हल्का सा ऑयल लगा के मैंने इसे वापस एक बार अच्छी तरह से स्मूथ कर दिया। अब आप चाहिए ना तो अगर आपने इसे अच्छे से गूंदा है तो इसके पराठे तुरंत बना सकते हैं और अगर आपको लग रहा है कि पराठे और ज़्यादा नरम चाहिए तो इसे ढक के 5 से 7 मिनट के लिए या फिर 10 मिनट के लिए रख दें। 10 मिनट बाद ये हमारा डो जो है वो थोड़ा अच्छे से सेट हो जाता है, मतलब आटा जो है ना वो पानी को एब्जॉर्ब करके थोड़ा सा फूल जाता है, तो आटा जो है वो और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है जब उसके पराठे बनाएंगे तो। अब हम इसकी लोई बना लेंगे और इसके बाद चलते हैं पराठा बनाने के प्रोसेस में। तो मैंने यहाँ पे ये मीडियम साइज़ की लोई बना ली है, ये देखिए। अब हम क्या करेंगे कि इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगा देंगे दोनों साइड और हथेलियों से थोड़ा सा चपटा करके हम इसे रोल कर लेंगे। तो tikona paratha बनाने के लिए पहले हम इसे पूरी जैसा ऐसे थोड़ा बड़ा साइज में रोल कर लेंगे। उसके बाद इसके ऊपर हम तेल या घी लगा लेंगे जो आपको पसंद है। मैं यहाँ पे तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसके बाद क्या करेंगे ना, इस साइड को ऐसे बंद कर दें। फिर इसके ऊपर लेयर पे हम वापस तेल लगाएंगे और इसके बाद वापस एक बार इसे बंद करेंगे, ये देखिए ऐसा। तो ये ट्रायंगल यानी तिकोना शेप का आ गया ना। तो हमने जो तेल या घी अंदर लगाया है उसकी वजह से पराठे में बहुत सारी लेयर भी बनती है। तो तेल की जो लेयर होती है ना वो ऐसे पराठे जब आप खाएंगे तो एक एक लेयर ऐसे खुलती है, तो खाने में बहुत ही मज़ा आता है और टेस्टी भी लगता है। अब हम क्या करेंगे, इसे ऐसे रोल करेंगे। तो रोल करते वक्त ना तीनों कोना, मतलब जो तीनों कोना है ना उसे बारी बारी से ऐसे हल्का हल्का स्ट्रेच करेंगे, ये देखिए। तो इससे इसका शेप जो है वो परफेक्ट आएगा। एक बार इधर किया मैंने, एक बार इधर किया और एक बार फिर हम वापस ऐसे ऊपर कर लेंगे। तो ये हमारा tikona paratha बनके तैयार है। अब हम चलते हैं इसे पकाने के प्रोसेस में। तो इसे पकाने के लिए तवा गरम किया है मैंने, तवे के ऊपर ये पराठा डाल देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम या फिर मीडियम हाई रखेंगे और जैसे नॉर्मल रोटी या पराठा सेकते हैं वैसे ही तेल या घी लगा के आप इसे सेक लें। तो जैसे ही पराठा पकना शुरू होगा ना, इसकी लेयर जो है वो खुलने लगती है। तो यहाँ पे मैं तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। वैसे घी वाले पराठे ना बहुत ज़्यादा यम्मी लगते हैं, जब आप इसे सुबह सुबह नाश्ते में खाएंगे ना तो मज़ा ही आ जाएगा। और ये देखिए इसकी जो अंदर वाली लेयर है वो ऐसे बारी बारी से खुलती रहती है, फूलते भी बहुत है। मतलब जब आप देखेंगे ना कि इतने लेयर के बावजूद भी ये पराठा ऐसे एकदम गुब्बारे जैसा फूलता है। तो ये हमारा पराठा जो है वो बन के तैयार है। अब हम चलते हैं सर्विंग के प्रोसेस में। तो ये गाजर मटर की गर्मा गर्म सब्जी जो बहुत ही टेस्टी लगती है और सर्दियों के मौसम में गाजर मटर जब सीज़न में रहते हैं ना तो आप इस सब्जी को ज़रूर बनाएं, बच्चे भी बहुत ही पसंद से खाते हैं।
आप इस सब्ज़ी को अपने बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं या खुद के लंच बॉक्स में भी ले जा सकते हैं। तो कम मेहनत में बनने वाली सुपर टेस्टी ये सब्ज़ी जो है वो आपको बहुत पसंद आएगी। और सर्दियों के मौसम में जब गाजर मटर का सीज़न रहे ना तो आप इसे एक बार तो ज़रूर बनाएं। सुबह सुबह नाश्ते में बनाएं, पूरी के साथ खाएं, पराठे के साथ बनाएं या फिर राइस के साथ, सबके साथ ये परफेक्ट जाता है। हमारे घर में, मतलब मेरे घर में तो मैं इसे सिर्फ ऐसे तिकोना घी वाले पराठे के साथ बनाती हूँ, बहुत ही ब्रिलियंट लगता है। मतलब बच्चे भी ऐसे मांग मांग के खाते हैं ये सब्ज़ी और पराठा। तो ये सुपर टेस्टी सब्जी और इसके साथ ये tikona paratha की जो रेसिपी है वो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। और ट्राई करने के बाद अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो आप इसे अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।